Hello friends, welcome in this video. दोस्तों, यूरिक एसिड एक केमिकल है जो हमारे शरीर में प्यूरिन के टूटने से बनता है। सामान्य परिस्थितियों में यूरिक एसिड रक्त में घुलकर व किडनी द्वारा फिल्टर होकर यूरिन के साथ बाहर निकल जाता है, परंतु जब शरीर में ये केमिकल सामान्य से अधिक बनने लगता है तो किडनी इसे पूरी तरह फिल्टर नहीं कर पाती है, जिसके कारण शरीर में यूरिक एसिड का लेवल बढ़ जाता है। शरीर में यूरिक एसिड का बढ़ा हुआ लेवल कई अन्य समस्याओं को जन्म देता है, जिसमें गठिया सबसे मुख्य है। दरअसल शरीर में यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ने से इसके क्रिस्टल शरीर के जोड़ों में जमा हो जाते हैं। खासतौर पर ये क्रिस्टल उंगलियों के जोड़ों व किनारों पर इकट्ठे होते हैं, जिससे उसमें सूजन और दर्द शुरू हो जाती है। अत्यधिक जमाव की स्थिति में उंगलियों का आकार बड़ा और टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है। यह एक बहुत ही दर्दनाक स्थिति होती है। अगर अत्यधिक बढ़े हुए यूरिक एसिड के स्तर को सही समय पर नियंत्रित न किया जाए तो ये किडनी स्टोन्स और किडनी फेल्योर का कारण भी बन सकता है। अतः यूरिक एसिड की मात्रा को नियंत्रित करना अति आवश्यक है। आइए जानते हैं इसे नियंत्रित करने के प्राकृतिक उपायों एवं सावधानियों के बारे में। यूरिक एसिड के लेवल को कम करने का सबसे आसान तरीका तरल पदार्थों का अधिक उपयोग करना है। इसके लिए दिन भर में कम से कम तीन लीटर पानी अवश्य पिएं और साथ में अन्य तरल पदार्थों जैसे नारियल का पानी, फलों का जूस इत्यादि को भी अपने डेली रूटीन में शामिल करें। फलों के जूस में सेब का जूस यूरिक एसिड को कम करने में बहुत ही मददगार है, क्योंकि इसमें ब्रोमलिन नामक एंजाइम पाया जाता है जो कि यूरिक एसिड के लेवल को कम करने में बहुत ही असरदार होते हैं। साथ ही सेब में मौजूद एंटी इंफ्लेमेटरी गुण सूजन और दर्द में राहत देता है। अतः यूरिक एसिड का लेवल ज्यादा हाई होने पर खाना खाने से एक घंटा पहले एक ग्लास सेब का जूस पिएं। एप्पल जूस के अलावा एलोवेरा जूस भी यूरिक एसिड की समस्या को कम करने में बहुत मदद करता है। यूरिक एसिड के लेवल को कम करने के लिए दिन में दो बार पाँच से दस एम एल तक एलोवेरा का जूस पिएं। इससे यूरिक एसिड का लेवल तो कम होगा ही, साथ ही इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण सूजन और दर्द को कम करने में भी मदद करता है। एप्पल साइडर विनेगर का उपयोग यूरिक एसिड के लेवल को कम करने का सबसे कारगर तरीका है। एप्पल साइडर विनेगर में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है, जो कि एक नेचुरल डिटॉक्सीफायर है, जो शरीर से हानिकारक तत्वों को बाहर निकालने का काम करता है। साथ ही इसमें मैलिक एसिड होता है, जो यूरिक एसिड को तोड़कर शरीर से बाहर निकालने का काम करता है। अतः अगर आपका यूरिक एसिड लेवल बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है तो दिन भर में दो से तीन बार एक एक चम्मच एप्पल साइडर विनेगर का सेवन करें। इसके अलावा अपने दैनिक आहार में विटामिन सी युक्त फलों एवं सब्जियों जैसे टमाटर, आंवला, मौसमी, संतरा, नींबू, जामुन इत्यादि को शामिल करें। साथ ही रोज सुबह खाली पेट गर्म पानी में नींबू निचोड़ कर पिएं। नींबू में विटामिन सी के साथ साथ सिट्रिक एसिड पाया जाता है, जो यूरिक एसिड के लेवल को कम करने में सहायक है।
दोस्तों, इन सब के अलावा अत्यधिक प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थ, अधिक मीठी चीजें, अत्यधिक अल्कोहल का सेवन, फास्ट फूड का उपयोग इत्यादि के कारण शरीर में यूरिक एसिड का लेवल बढ़ता है। अतः इन सबसे बचें। साथ ही नमक का कम से कम सेवन करें और अपने वजन को नियंत्रित रखने की कोशिश करें। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर करें और इसे अपने दोस्तों व प्रियजनों को शेयर करें ताकि वे भी इसके बारे में जान सकें। हमारी कामना है कि आप स्वस्थ बने रहें। Thanks for watching. Please subscribe our channel for more videos.